प्रणाम सौगत है आप सभी का हमारे योटूब चैनल वाइड लाइफ डी जोन से और आसा करते हैं कि आप लोग सभी सकुसल होंगे और मैं विसाई हूँ तो साथियों अभी हमारी ड्राइब चल ले दी पिलिवीत में तो जो वाइड लाइफ एक्सपेडिशन है और जो हम नाइट ड्राइब कर रहे थे तो उसमें हमने कई चीज़े देखी और कई चीज़े आपके सामने जरूर और बहुत जल्द आएगी लेकिन जो अभी ये बात सेरगन नेकले आपके साथ ये ब्लॉग दाल रहा हूँ तो उसका रीजन यह है कि कल मंगलवार 26 तारीको पिलिवीत टाइगर रिजब कि समीब मह आप रेंज में जंगल से सटे गाउं के पास तीन यूवक घास लेने या घास के ले गए थे और तभी एक टाइगर ने सड़न तीन में से एक कोठा के ले गया और तुरंट उसकी मौत हो गए तो जिनको टाइगर ने मा रहा है उनकी उमर तक करीवन 45 वियर्स की बते जा रही है और उनका नाम है तोतर राम जी तो सबसे पहले उनकी आत्मा की सांधिकले हम प्रात्ना करते हैं कि वो जहां रहे है खुश रहे है और बाकी उनकी फैमिली को भी हिम्मत दे जो ये जंग वो हार चुके है उससे लड़ने क और ये मतलब केस ना पिलिवीत में अब काफी जादा इंक्रीज होने लग गया अगर हम बात करें एक मैंने अगस्त में ही ये ब्लॉग भी सेयर किया था जिसमें फिर से रानी गंज ये लागे में एक टाइगर ने रात के डैम में खेट में गाम करने वाले इनसान को मारा और उससे पहले भी कुछ डेज के अंतराल में भी एक केस हुआ था और सेम अभी ये चीज हुई है तो रानी गंज के इलागा भी माहोब रेंज के आसपास ही है तो ये कौन सा टाइगर होगा कौन सा नहीं होगा हम कहीड नहीं सकते और हमारा कहना उचित भी नहीं है क्यू़कि वहां काफ़ी ज़्यादा टाइगर भी है और जो ज्यादता टाइगर है वह इltis के बिलीवीज जाते है or टाइवर प्रπαइड के ले अपने को ढ़ल चु के लोगों से जगू करते हैं और बातचीत करते हैं और समझने की कोशिस करते हैं कि वहाँ जो conflicted area इतना ज्यादा हाई है उसका कारण क्या है तो जो अकसर हमारे सामने आता है एक तो जंगल से सटे वे खेत और दूसरा उन खेतों की रखवाली के लिए वहाँ पे तैनात लोग और रात के टैम में वहाँ पे पानी दालना और बाकी चीज काम करना तो ये कहीं न कहीं एक conflict पैदा कर देता है क्योंकि टाइगर जस सटे वे खेत में जाता है और वो अकसर अपनी सीमा क्रॉस करते हुए ये एनिमल की तलास में वहाँ आने लगता है और वहाँ जाके उनका जब बुटभेड़ होती है इनसानों से तो वो कहीं न कहीं इनसानों में अटेक कर देता है हलाकि हम सभी जानते हैं कि इनसान टैगर की food chain में नहीं आती है लेकिन जब ऐसी conflict होते हैं जब सामने से एक्तम तुरंत कोई आता है तो वहाँ पर टैगर अटेक कर देता है और जब टैगर अटेक करता है तो हम यह भी जानते हैं कि उससे जीतवाना किसी के बसका नहीं है अगर सदन कभी encounter होता है तो उसमें इनसान अपनी जान की वाजी खो देता है तो यह कुछ कर्कार दो जो वैसा ही ही केस हूा है पिलीभीत में तो इसका मैं थोड़ो साथ को जो यहां पर को लोगकबांगर खता हुए तहीं जो किलिप है वो मेरे आप से पाफ़ना है करका बारी यह कर दूब आपका देकर तेखिरो नगराद करने हैं जाए लिश्क्तर के परहें जाए अजाए इन करेंप इंद एग्रे थो चाहिंद संध्रीघर काइग्षाद कर दूब नगें जाए जिया अजिए एगर लिगाद काई जिया मुझा जेह जाए जाए एगभी कि आपने देखा कि मतलब काफी ज़्यादा कॉंफलेक्ट और उस ठाम में जब कुछ ऐसी घटना होती है तो बहुत ज़्यादा अक्रोस होता है लोगों के अंदर और वो कहीं नहीं सही है तो हलंकि मैं लोगों सभी गजार्श करता हूं कि अधिक को टागर एकक से बचाना से नेक्स्ट्थ टू इंपोसिबल अगर किसी भी अटाइक करता है और अच्वन्यागर अपनी रखने के अंदर आपनी इलाके में गळता है अपनी इलाकी की रखव जो पीली भीत के असफ़स के लाके हैं, वहाँ पे लोग थोड़ा सा बेखोप रह के भी जहां तक मैंने अपनी आँखों से भी देखा है और पुराने ब्लॉक्स में भी सेर किया है, लोग वहाँ बतलब की छोटी छोटी चीज के लिए जंगल जाते हैं, जैसे कि हमने देख बहुत जरूरते हैं जिसके लिए वो लोग जाते हैं और बेखोप होके जाते हैं और उनको भी पता होता है हमने कई लोगों से बातचीत करें उनको ये खत्रे का ओलेडी आवाज है कि टाइगर यहां पर है लेकिन तब भी जीवन की चेन को बढ़ाने के लिए वो लोग ऐ करते हैं और उसके लवा यह चीज़ भी हमने देखी अभी लेड़ेस्ट की वहां पर फूल होता है धर्टी फूल धर्टी फूल आप लोग जानते होंगे कुछ अगर मैं को मस्रूम की तरह होते हैं एक्तम सपेद कलर का होता है और धर्टी से निकला हुआ होता है तो उसको लोग जाते हैं जब जंगल और वो चीज इखटा करने के लिए जुकना पड़ता है और जब इनसान जुकता है और टाइगर असपास होता है तो कहीं ना कहीं टाइगर उसको जानवर समझके अटैक कर देता है तो ऐसे करके यहां पर बहुत सारी केसे होते रहते हैं जो मैं है और यह हमने काफी जादा यहां देखा हुआ है तो जैसे अक्सर बात हो दिए कि सुन्दरवन जहां मच्छवारे मचली के लिए जाते हैं और वो जाते ही रहते हैं क्योंकि उनकी जीवन चरिया ही मचली से जलती है उस अलाके में मचली है जिससे वह अपना जीव पिलीवीर के असपास एलाकों में जो जंगल से सटेवें जद्ध़ तरियां खेती ही होती है और वायर-फैंसिंग ना होने के जखकर में टाइगर आराम से खेतों में घुच जाता है और अटेक करता है और उसके बाद यह मैंनेटर कहलाता है तो पिलीवीर भी अगर मैं ब अगर हम बात करें जिम कॉर्वेट में जो केस होते हैं वो भी कुछ भी नहीं है यहां मतलब बहुत ज्यादा कॉन्फिक्ट है बहुत ज्यादा और उसका रीजन आसपस सटेवे खेत और लोहों की मजबूरी यह है और जो ज्यादे तर टाइगर है वो आसपस ही रहते हैं खे सायद ऐसे सेयर करना पब्लिक ली मुझे अच्छा भी नहीं लगता है और ना किसी को करनी चाहिए कोई मर जाते तो उसकी बॉड़ी ऐसे तो लेकिन यह है तो हला कि जो कल का दिन था हम पिलिवीट से सटे इलागों में थे लेकिन ऐसी जगह पे थे कि जहां सिगनल बिलकुल नहीं था आउट अप नेटवर्क थे और वहां से निकलने के बाद हमारी बाद भी जो हमारे मित्र भी है और पिलिवीट के गाइड भी है और जिनके साथ हम पूरा एक दिन पहले सुम्बार के दिन साम से राट से सुबह तक हम उनी के साथ थे तो उसके बाद हम मंगल बर को उसी राके से निकल गए उसके असपास के अलाके में थे लेकिन बाद में जब उन से बाद वी तो तब यह मुझे पता चला कि ऐसा केस हो गया एड विस्टेगो और बाकी जो फोटो देखी उसके बाद तो मतलब मतलब यह मान के चलेगी यह केस हुआ होगा और 11-12 बजे के डाइम में मॉर्निंग के डाइम में और उसके बाद एक तेड़ घंते के अंदर जो उनके साथ दो लोग और थे उन्होंने सूचना दी वन विवाग को और उसके तुरद बाद ही वन विवाग की टीम और जो बा हैं ताइगर बॉडड़ी पे बैट द जिवा नोग फ़ह पहुचे थो टैगर बॉड़ी पे ही था और बॉड़ी छोडने को बिलकुल तयार नी था लेकिन हंगामह kreat करने से लोग के सोर शराबा और लकडी पीटने से टाइगर को भगाने से टैगर वहां से चले आता है आसपास ही होता है लेकिन जब लोग वो बॉड़ी लेके जा रहे होता है तब टाइगर उन पर चार्ज करता है और कब से कम यह चार्ज बीज बनला 20-25 मिटर का होता है और 20-25 मिटर तक टाइगर लोगों के पीछे भागते हैं तो मतला आप समझ सकते कि कितना टैंजर काम है फॉरेस्ट का भी और जो उनके साथ आसपस जो बाग मितर होते हैं उनका भी क्योंकि वो सब लोग पैदल गए थे और कहीं न कहीं अगर टाइगर किसी पे भी अटेक करता तो बचना नामुम्किन था तो उसके बाद उनकी जो बैड बाड़ी है उसको लेके आए फिलाल उ फिर जंगल की दरफ चले गया और बहुकि यह की ऐसे किसे सकम ले लोगों पी थोड़ा सौच्पूस से काम करना चाहिए और बाकि जो एंजियों और पर काम करती हैं बड़े बड़े एंगियों इंटरनेशनल एंज्यू हैं उनको लोगों को एड्यूकेट करना चाहिए इवन मेरी बात हो रही थी कल महां के लोकल्स लोगों से उसके आसपास के सारे लोगों से क्योंकि एक आफ्रिक्ट नहीं होता हूँ और हम उन इलागों में बाचीर भी कर रहे दें और लोगों का कईयों का कहना ये भी था कि कोई ट्रेनिंग नहीं मिलती है कोई हमें नहीं बताता है कोई सिकाता नहीं है कैसे टाइगर के हमलें से बचा जाए और क्या किया जाए क्या ना किया जाए मतलब काफी लोगों ने ये चीज़ हमसे बोली तो हम आसा करते हैं कि जो वहाँ पर काम कर रही है वो प्लीज इस बात पर ध्यान दे कि लोगों से बातशीत करा करें और लोगों को समझाया जाए यही आपकी डूटी है और आप अपनी प्लीज डूटी अच्छे से कीजिए जो वहाँ के आसपास की इलाकी के लोग है उनको एजुकेट कीजिए ट्रेनिंग कीजिए और जो स्कूल्स वगर हैं वहाँ पर कैम्प लगाई है बच्चों से लेकर बड़ों तक को समझाई है कि टाइगर के हमले से बचने के क्या हुपाए है और कैसे कॉन्फिट को कम किया जाए तो ये चीज़ है और बाकी जब हम वहाँ पे थे उस इलाकों के असपस तब एक दिन पहले की बात है तो एक टाइगर जो वहाँ पर एक फिमस होटल है उसके असपस ही पिलवीत रोड में आ जाता है और काफी देर होई पे चैल कटमी करता है तो आप लोग ये वीडियो देखना और इसमें मतलब बहुत लोग है बाएक से भी आ रहे हैं और कैसी खेतों में निकल रहे हैं और उसने पता है धाड़ा भी है गुर्राय भी है कि मेरे सामने से दूर अट जाओ जो जाओ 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 अरह प्सेया पीछा ज्रवासरी ऐसंतर खारी से वतार फर्राय जाओ जाओ ज़िए चराओ जो जाओ किया है क्योंकि जो यह इसी लाकों में भार की तरब टहलते हैं ना वह टाइगर कहीं ना कहीं किसी ना किसी पर अटेक कर चुका होता है तो ऐसे करके टाइगर की कॉन्फिक्ट से बचना भी बहुत ज़्यादा जरूरी है और आसा करते हैं आप लोग भी अपनी ओर से जितना हो सकते हैं और लोग को समझाय कीजिए और कहीं पर अगर लग रहा है कि ऐसा कुछ हो रहा है तो वह चीज समझाने की जरुवत हैं एज करें इसमें और बाकी आज के ब्लॉक को हम करते हैं समझा और बहुत जल्द हमारे बाकी ब्लॉक्स भी आनवाल हैं तो गैस अभी कुछ ब्लॉक्स तकड़े हैं धमाका मचेंगे ठीक हैं मतलब अच्छे ब्लॉक्स हैं यू रियली इंजॉइ बाकी अप लोग बने रहेगा हम मिलते हैं दुबारा किसी और नए व्लॉक में तब तक बाई बाई टेक क्यार बी सेफ एंड सेव एनिमेल